तो दोस्तों, भारत ने पाकिस्तान के और एक सपने को कर दिया पूरा चूर चूर बेसिकली दोस्तों, पाकिस्तान हर जगह से हथियारों का तलाश कर रहा है और पाकिस्तान का इच्छा ये है कि पाकिस्तान अपने पुराने हथियारों को एटलीस्ट और कुछ साल तक इस्तेमाल कर सके। और इसी कारण कुछ वेस्टर्न देशों से पाकिस्तान अपने पुराने हथियारों को नए तरीके से इक्विप करने को लेकर एक रिक्वेस्ट रखा था, लेकिन भारत को देखते हुए उन देशों की तरफ़ से पाकिस्तान के रिक्वेस्ट को खारिज कर दिया गया। बेसिकली दोस्तों, मैं यहाँ पे ग्रीस का बात कर रहा हूँ। रिपोर्ट के मुताबिक हाल ही में पाकिस्तानी नेवी की तरफ़ से ग्रीस के सामने अपने पुराने हो चुके फ्रेंच ओरिजिन के सबमरीनों को नए तरीके से इक्विप करने को लेकर एक रिक्वेस्ट रखा गया था। पर ग्रीस के तरफ़ से भारत के साथ रिलेशनशिप को देखते हुए पाकिस्तान के इस रिक्वेस्ट को ठुकरा दिया गया। बेसिकली दोस्तों, पाकिस्तान अपने बेड़े के पुराने हो चुके अगस्टा क्लास के सबमरीनों में ग्रीस के मदद से नए बैटरीज और कुछ नेसेसरी इक्विपमेंटों को लगाना चाहता था। और दोस्तों, इसका रिक्वेस्ट पहले भी पाकिस्तान की तरफ़ से फ्रांस को रखा गया था, लेकिन फ्रांस की तरफ़ से भी इसे ठुकरा दिया गया। पाकिस्तान सोचा था कि शायद ग्रीस से ये मदद मिल जाए, लेकिन ग्रीस के ठुकराने के बाद पाकिस्तान के सामने फ़िलहाल इन सबमरीनों को ऐसे ही हालत में इस्तेमाल करने के अलावा और कोई रास्ता नहीं बचा है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के तरफ़ से टर्की को जो मदद किया गया है, उसका रिपोर्ट भारत के द्वारा ग्रीस को दिया गया था और उसे देखते हुए ही ग्रीस की तरफ़ से पाकिस्तान को मदद करने से मना कर दिया गया है। दोस्तों, यहाँ पे आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि टर्की और ग्रीस के बीच में नहीं बनता है। दोनों देशों के बीच में साइप्रस को लेकर एक बहुत बड़ा डिस्प्यूट है और एक तरीके से टर्की के द्वारा ग्रीस के साइप्रस के एक हिस्से के ऊपर कब्जा करके रखा हुआ है और दोनों देश ही एक दूसरे के ऊपर लगातार इल्ज़ाम लगाता है कि साइप्रस के मुद्दे को लेकर एक दूसरे के खिलाफ इन देशों के तरफ़ से सैनिक रणनीतियों को मज़बूत किया जा रहा है। हालाँकि दोस्तों, अगर देखा जाए तो इस मुद्दे में टर्की को पाकिस्तान की तरफ़ से हमेशा ही समर्थन दिया गया और टर्की एक तरीके से पाकिस्तान के सबसे क्लोज तरीन एलआईओ में से एक है। और हाल फ़िलहाल में पाकिस्तान की तरफ़ से टर्की को एफ़ सिक्सटीन जैसे एयरक्राफ्टों के मॉडिफिकेशन को लेकर भी मदद किया गया है। आप सबके जानकारी के लिए बता दूँ कि टर्की को पाकिस्तान ये जो एफ़ सिक्सटीन को लेकर मदद किया है, ये एफ़ सिक्सटीन असल में टर्की ग्रीस के खिलाफ ही इस्तेमाल करेगा। और दोस्तों, ऐसे में पाकिस्तान की इन हरकतों के बाद अगर ग्रीस की तरफ़ से फिर भी पाकिस्तान का मदद किया जाता है तो इससे ग्रीस को ही नुकसान होता, पर ग्रीस अपने नुकसान को देखते हुए ही शायद पाकिस्तान के मदद करने से मना कर दिया है। अब दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि अगस्टा क्लास के कुछ सबमरीनों को तो पाकिस्तान के द्वारा टर्की से ही मॉडिफाई किया जा रहा है, लेकिन कुछ ऐसे भी काम है जो टर्की पूरा नहीं कर सकता है और इसके लिए अन्य देश, खास करके ऐसे देश का मदद चाहिए जो इन सबमरीनों को पहले इस्तेमाल करता था या फिर सबमरीनों के मेंटेनेंस और ओवरऑलिंग के फैसिलिटीज़ उनके पास है। और दोस्तों, बैटरी एक ऐसा इक्विपमेंट है जो सबमरीन के सबसे महत्वपूर्ण इक्विपमेंटों में से एक है और बैटरी ही अगर खराब हो जाता है तो आप समझ सकते होंगे कि उन सबमरीनों को किसी भी हालत में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। हालाँकि दोस्तों, अभी से ये नहीं कहा जा सकता है कि बैटरी अन्य जगह से या अन्य सोर्सेज से हासिल नहीं किया जा सकेगा। हालाँकि अगर दोस्तों हासिल किया जा पाता तो पाकिस्तान शायद ग्रीस के सामने कभी यह रिक्वेस्ट नहीं रखता। दूसरी तरफ़ आपके जानकारी के लिए यह भी बता दूँ कि खाली ऐसे सबमरीनों के ही अपग्रेडेशन या फिर सबमरीनों के ही मजबूतीकरण को लेकर पाकिस्तान को यूरोप के देशों से झटका नहीं मिला है, बल्कि इससे पहले पाकिस्तान के द्वारा अपने मिराज फाइव एयरक्राफ्टों के रिपेयर और कुछ मेंटेनेंस के लिए भी फ्रांस के सामने एक रिक्वेस्ट रखा गया था, लेकिन फ्रांस की तरफ से उस रिक्वेस्ट को भी डायरेक्टली खारिज कर दिया गया। और इसी कारण पाकिस्तान के द्वारा पुराने मिराज फाइव और मिराज थ्री एयरक्राफ्टों को परचेस करके अपने एयरक्राफ्टों को मेंटेन किया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे आप लोगों को यह भी जान के रखना चाहिए कि जिन सबमरीनों के अपग्रेशन का काम पाकिस्तान टर्की को दिया है, पहले उन अपग्रेशन के काम को लेके फ्रांस के सामने रिक्वेस्ट रखा गया था, लेकिन फ्रांस के ठुकराने के बाद इस काम को पाकिस्तान टर्की के हवाले किया है। जबकि दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो टर्की के तरफ से भी सबमरीनों को एक तरीके से इलीगली अपग्रेड किया जा रहा है, क्योंकि बिना ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर के ऐसे अपग्रेशन एक इलीगल प्रोसेस होता है। और इसी कारण से भी फ्रांस एक तरीके से पाकिस्तान और टर्की दोनों देशों के ऊपर नाराज है। अब दोस्तों, एक तरफ जहां पे ये सब घटना घट रहा है तो वहीं पे दूसरी तरफ मुझे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कुछ साल पहले दिया हुआ एक बयान याद आ रहा है। बेसिकली कुछ साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से ये बताया गया था कि मैं पाकिस्तान को आइसोलेट कर दूंगा, और दोस्तों आज पाकिस्तान एक तरीके से संपूर्ण रूप से आइसोलेट हो चुका है। दोस्तों, हथियारों के अपग्रेशन कोई भी देश पाकिस्तान को करना नहीं चाहता है और टर्की और चाइना के अलावा शायद पाकिस्तान कहीं और जगह से हथियार को हासिल भी नहीं कर पा रहा है। मिडिल ईस्ट जैसे देश जिसे कि पाकिस्तान के सबसे क्लोज तरीन एलआईओ में से एक के रूप में देखा जाता था और जो पाकिस्तान के लिए भारत तक को त्याग करता था, आज वही मिडिल ईस्ट के देश पाकिस्तान को संपूर्ण रूप से आइसोलेट कर चुका है और पाकिस्तान के साथ किसी भी तरीके का रिश्ता नहीं रखता है। इवन दोस्तों, वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ जैसा संस्था भी पाकिस्तान को पैसा देने से पहले ऐसे ऐसे शर्तों को रख रहा है जो पाकिस्तान पूरा भी नहीं कर सकता, और ऊपर से इन शर्तों को ऐसे घुमा के रखा गया कि पाकिस्तान समझ नहीं पा रहा है कि क्या करे। मतलब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से पाकिस्तान के आतंकी हमलों के जवाब में पाकिस्तान को आइसोलेट कर देने का जो बात कहा गया था वो अंजाम दे दिया गया है। जबकि दूसरी तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कुछ दिन पहले ही अपने एक बयान में बताए थे कि किस तरीके से पाकिस्तान अब मजबूर हो चुका है और कटोरा लेके इधर उधर घूम रहा है। और दोस्तों, ये भी एक तरीके से पाकिस्तान के आतंकी रणनीतियों को अपनाने का ही नतीजा है। दोस्तों, मेरा तो मानना यह है कि आने वाले कुछ सालों में पाकिस्तान का हालत ऐसे हो जाएगा कि पाकिस्तान के पास ना हथियार खरीदने का पैसा होगा और पैसा होने पर भी शायद कोई भी देश पाकिस्तान को हथियार ना दे। मजबूरन पाकिस्तान को चाइना के घटिया दर्जे के डुप्लीकेट मालों को इस्तेमाल करना पड़ेगा और इससे दोहरा मार पाकिस्तान को पड़ेगा। मतलब एक तरीके से पैसे के बदले घटिया माल मिलेगा और दूसरी तरफ घटिया माल इस्तेमाल करने से पाकिस्तान का ही अंदरूनी नुकसान होगा।